हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम पुरंजय कुमार गौरव और आज मैं आपको पढ़ाने वाला हूँ Refrigeration. तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Refrigeration क्या होता है? It is defined as the process of removing heat from a substance under controlled conditions. It is the process of reducing and maintaining the temperature of a body below the temperature of its surrounding. The refrigeration means a continued extraction of heat from a body whose temperature is already below the temperature of its surrounding. तो चलिए स्टार्ट करते हैं। क्या है कि यह एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें किसी पदार्थ से, अ, किसी कंट्रोल्ड कंडीशंस में हीट को क्या किया जाता है, रिमूव किया जाता है। इट और क्या है, ये एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें हम किसी बॉडी, किसी कोल्ड बॉडी के से हीट को हॉट बॉडी में क्या करते हैं, ट्रांसफ़र करते हैं या डिलीवर करते हैं। वो बॉडी हमारा क्या होता है, यानी कि हम हमेशा इसमें क्या करते हैं कि <clears throat> अगर हमारा कोई हॉट बॉडी है, ये मान लीजिए हमारा Refrigerator है, ये हमारा हो गया, यानी हमारा ये हो गया हॉट बॉडी, ये हमारा क्या हो गया, कोल्ड बॉडी, कोल्ड बॉडी है, और ये हमारा क्या हो गया, Refrigerator हो गया। अब देखिए इसमें क्या होता है कि, अ, ये हमारा जो कोल्ड बॉडी है इसका टेम्परेचर मान लीजिए हमारा टी वन है और इसका हॉट बॉडी का टेम्परेचर क्या है, टी टू है। तो हीट का इंटरेक्शन यानी कि, और हमारे इसमें Refrigerator, हमारा ये Refrigerator का कार्य होता है कि ये हीट को ट्रांसफ़र करे, यानी कि टी वन बॉडी जो हमारी है, टी वन जिसका टेम्परेचर टी वन है, कोल्ड बॉडी का टेम्परेचर टी वन है और हॉट बॉडी का टेम्परेचर क्या है हमारा, टी टू है। तो यानी कि टी वन लेस देन है टी टू से, उस कंडीशन में हमारा बॉडी क्या करता है कि Refrigerator क्या करता है, कोल्ड बॉडी से हॉट बॉडी में क्या करता है, हीट का ट्रांसफ़र करता है। ये क्या होता है, हमारे Refrigerator का क्या होता है, कार्य होता है। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं फिर से। अब क्या होता है, the refrigerator means a continued extraction of heat from a body whose temperature is already below the temperature of its surrounding.
तो ये एक ऐसा Refrigerator, Refrigeration एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें क्या होता है कि सराउंडिंग का टेम्परेचर अधिक होता है और हम जो हीट का ट्रांसफ़र करते हैं जिसका टेम्परेचर सराउंडिंग से क्या होता है, कम होता है, तो हमें सराउंडिंग में क्या करते हैं, उस कोल्ड बॉडी से क्या करते हैं, हीट को सराउंडिंग में क्या करते हैं, ट्रांसफ़र करते हैं। इसके बाद देखते हैं यूनिट ऑफ Refrigeration क्या होता है। यूनिट ऑफ Refrigeration पढ़ लेते हैं। देखिए कि ये दिया है वन टी आर, टी आर यानी कि इसका यूनिट क्या होता है, Refrigeration होता है। Refrigeration यानी कि टन Refrigeration में इसका मेजर किया जाता है। तो यहाँ पर लिखा है कुछ कि one ton of Refrigeration is equal to amount of heat, amount of Refrigeration effect produced by the uniform melting of one ton thousand, one ton या one thousand K G of ice from and at zero degree Celsius in twenty four hour. तो ये इसका मतलब है कि, अ, कि एक टन आइस को 24 घंटे में, अ, में पिघलने के लिए जितनी आवश्यक जो हमारा, अ, उष्मा होती है उसको मेल्ट करने के लिए वो 24 घंटे में वो हमारी क्या कहलाती है, वन टन Refrigeration कहलाती है। और वन टन में यानी कि हमारा क्या होता है, वन थाउजेंड किलोग्राम होता है। तो एक हज़ार किलोग्राम आइस को जीरो डिग्री सेल्सियस से पर 24 घंटा में पानी में कन्वर्ट करने के लिए जितनी उष्मा आवश्यकता होती है उतना हमारा क्या होता है, वन टी आर Refrigeration होता है। इसके बाद देखिए अब हम जानते हैं कि हमारा जो है लेटेंट हीट ऑफ आइस कितना होता है, three three five kilogram, sorry three three five kilo joule पर किलोग्राम होता है। यानी कि एक किलोग्राम आइस को मेल्ट करने के लिए उसके अंदर कितनी गुप्त ऊष्मा होती है, three three five kilo joule होती है, यानी एक किलोग्राम के लिए होती है। अब इसके बाद हम लोग देखते हैं कि इसका अन्य यूनिट क्या होता है। तो देखिए इसका अन्य यूनिट क्या होता है, one T I equal to होता है, हो जाएगा हमारा वन थाउजेंड, यानी कि एक किलो, एक हज़ार किलोग्राम हमारा है। एक किलोग्राम के लिए हमारा था ती-, तो तीन सौ पैंतीस किलो जूल पर किलोग्राम था, तो एक हज़ार के लिए कितना हो जाएगा, एक हज़ार हो गए तीन सौ पैंतीस किलो जूल। उसके बाद कितने घंटे में, ट्वेंटी फोर आवर में। तो अब हम निक-, निकाल देते हैं कि एक मिनट में कितना इसका कंजम्पशन होगा। तो एक, एक हमारा मिनट में कितना हो जाएगा, एक मिनट में हमारा हो जाएगा एक मिनट में one thousand into three three five upon twenty four into sixty, तो ये हमारा कितना आ जाता है, दो सौ बत्तीस point six kilo joule per minute. यानी कि एक मिनट में कितनी ऊर्जा चाहिए उसको, ये two thirty two point six kilo joule per minute होता है। अगर हम इसी को कन्वर्ट करें किलो जूल पर सेकेंड या वाट किलो वाट में चेंज करें तो हमारा कितना हो जाएगा, साठ से डिवाइड करना पड़ेगा हमको, तो हमारे ये कितना आ जाएगा two thirty two point six upon sixty, तो हमारे कितना आ जाएगा three point five kilo joule per second या थ्री पॉइंट फाइव किलो वाट हो जाएगा। अब इसके बाद देखिए हम आगे चलते हैं, एक इसमें एक है कोफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस, यानी कि हम Refrigeration में जैसे हम लोग इंजन में यूज करते हैं एफिशिएंसी का, इसी तरह हम हीट पंप या Refrigerator के लिए हम क्या यूज करते हैं, कोफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस यूज करते हैं। तो देखिए हम क्या होता है कि कोफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस क्या होता है, it is the ratio of heat at heat extracted in the refrigerator the work done on the refrigerant to the work done on the refrigerant. एक बार फिर से बता देते हैं क्या होता है। It is the ratio of heat extracted in the refrigerant refrigerator to the work done on the refrigerant, यानी कि यह Refrigerator के द्वारा कितना हीट निष्कासित किया जाता है अपान में रेफ्रिजरेंट पर कितना कार्य किया जाता है, इन दोनों का अनुपात हमारा क्या होता है, कोफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस Refrigerator का। अब, अब it is also known as theoretical coefficient of performance, इसे coefficient theoretical coefficient coefficient of performance भी कर सकते हैं, कहते हैं। अब देखिए क्या होता है, refrigerator is a reversed heat engine. अब देखिए सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ इसमें क्या क्या क्वेश्चन आस्क किए जाते हैं किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में, तो क्या कहता है, refrigerator is a reversed heat engine होता है या हीट पंप होता है, ठीक है। जैसे बहुत सारे एग्जाम में आज आप पूछ लेता है कि Refrigerator क्या है, रिवर एक हीट इंजन है, रिवर्स हीट इंजन है या हीट पंप है। तो देखिए इस तरह हमें एक थ्योरेटिकल क्वेश्चन पता करना चाहिए कि Refrigerator क्या होता है, एक रिवर्स हीट इंजन होता है या रिवर्स हीट पंप होता है। Which pumps heat from a cold body and deliver to a hot body, जिसका कार्य क्या होता है, जो कोल्ड बॉडी से हीट को एक्सट्रैक्ट करके उसे हॉट बॉडी पे क्या करता है, डिलीवर करता है। ये हमारा क्या होता है, Refrigerator का कार्य होता है।
The substance the substance which works in a heat pump to extract heat from a cold body and deliver it to a hot body is called refrigerant. यानी अब ये बता रहा है कि the substance which works in a heat pump, एक ऐसा पदार्थ जो हीट पंप में हीट को एक्सट्रैक्ट करने के लिए यूज किया जाता है, जिसका कार्य होता है कि कोल्ड बॉडी से हीट को लेकर के उसे हॉट बॉडी में डिलीवर करने का, उसे हम लोग क्या कहते हैं, रेफ्रिजरेंट कहते हैं। यानी रेफ्रिजरेंट एक ऐसा पदार्थ होता है जो कोल्ड बॉडी से हॉट बॉडी में हीट को ट्रांसफ़र करने में क्या करता है, सहायक होता है, या जो कार्यरत होता है, वर्किंग सब्सटेंस होता है, उसे हम क्या कहते हैं, रेफ्रिजरेंट कहते हैं। इसके बाद देखते हैं <clears throat> कुछ इसमें इम्पोर्टेंट पॉइंट आते हैं जो एग्जाम में आज की होते हैं, क्वेश्चन पूछे जाते हैं। The coefficient of performance is the reciprocal of the efficiency of a heat engine. सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट क्या होता है, हमारा जो कोफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस होता है ये क्या होता है, हीट इंजन का क्या होता है, हीट इंजन की एफिशिएंसी का रेसिप्रोकल होता है। यानी कि हम ऐसा कह सकते हैं कि अगर मान लीजिए हमारा एफिशिएंसी का हम लोग ईटा से दिखाते हैं तो ईटा ही किसके बराबर होता है, one upon C O P of किसके, Refrigerator के। ठीक है, तो ऐसा हमारा होता है। अब देखिए, it is always it is always greater than one, इसकी वैल्यू हमेशा क्या होती है, एक से अधिक होती है। अब देखिए, अब हम कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन फार्मूला जो जिस पर आधारित क्वेश्चन आते हैं, जैसे पूछ लेता है कि को relative relative coefficient of performance क्या होता है। तो देखिए रिलेटिव कोफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस क्या होता है, actual coefficient of performance upon theoretical coefficient of performance. तो देखिए सबसे समझ लीजिए कि एक्चुअल में क्या होता है कि जैसे हमारा कोई एक्चुअल में कोई Refrigerator वर्क कर रहा है तो उसका कोफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस यानी कि वो कितना ही मात्रा में हीट को एक्सट्रैक्ट कर रहा है और उसे कितनी पावर दी जा रही है, ये हमारा क्या होता है, एक्चुअल कोफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस होता है। और एक थियोरेटिकल होता है जो हम लोग क्या करते हैं, जो हमारा Carnot cycle पे बेस होता है, Reverse Carnot cycle पे, तो उस पर हम क्या कर लेते हैं, और हमारा क्या होता है, थियोरेटिकल होता है। तो इन दोनों का अनुपात हमारा क्या कहलाता है, रिलेटिव कोफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस कहलाता है। अब देखिए आगे बढ़ते हैं, reverse Carnot cycle air refrigerator. तो अब हम पढ़ते हैं कि reverse Carnot cycle air refrigerator के बारे में कि ये होता क्या है। तो इस पे जो Reverse reverse Carnot cycle air refrigerator. तो आप लोग जानते ही हैं Carnot cycle जो होती है हीट इंजन के लिए होती है, आइसोथर्मल उसमें हीट एडिशन और हीट रिजेक्शन होता है, उसकी एफिशिएंसी क्या होती है, अधिकतम होती है। जब इसकी एफिशिएंसी अधिकतम होती है तो इसका कोएफिशिएंट परफॉर्मेंस भी क्या होगा, अधिकतम होगा। ठीक है, तो इसलिए हम सबसे पहले इसका अध्ययन करते हैं। अब इसमें देखिए हमारा जो इम्पोर्टेंट पॉइंट क्या आता है कि रिवर्स Carnot cycle का साइकिल कौन सा होता है, reverse Carnot cycle. Carnot cycle has highest possible efficiency होती है। So reverse Carnot cycle has maximum COP. अगर पॉसिबल एफिशिएंसी अधिक होगी तो उसका कोएफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस क्या होगा, अधिक होगा। इसके बाद देखिए हमारा it is not possible to make a engine working on Carnot cycle. जैसे हम लोग जानते हैं कि Carnot cycle पर इंजन बनाना पॉसिबल नहीं है, तो it is not possible to make a engine working on Carnot cycle. इसी प्रकार similarly it is not possible to make a refrigerator refrigerating machine working on the reverse Carnot cycle. जिस प्रकार हमारा रिवर्स, जिस प्रकार हमारा Carnot cycle पर आधारित इंजन पॉसिबल नहीं है बनाना, उसी प्रकार Refrigerator मशीन, रेफ्रिजरेटिंग मशीन भी बनाना क्या है, पॉसिबल नहीं है। अब एक चीज़ और इसे पूछा जाता है कि इसमें वर्किंग मीडियम क्या यूज किया जाता है, यानी कि जो कार्य पदार्थ होता है वर्किंग मीडियम क्या यूज करते हैं। तो हमारा वर्किंग मीडियम में इसमें क्या होता है, वर्किंग मीडियम हमारा उसमें होता है यूज एयर यूज किया जाता है वर्किंग मीडियम के रूप में। ठीक है, अब देख लेते हैं कि इस, इसका साइकिल क्या होता है, पीवी डायग्राम और इसका टीएस डायग्राम। तो देख लीजिए जैसे यहाँ पे बनाया गया है कि हमारे यहाँ पे दिया गया है प्रेशर का एक्सिस है, यहाँ पे प्रेशर है इस साइड में हमारे, और इस साइड में क्या है, वॉल्यूम आयतन है। ठीक है, अब देखिए इसमें क्या क्या होता है। तो हमारा देखिए वन से टू, इसमें हमारा दो आइसोथर्मल होते हैं और दो हमारा क्या होते हैं, आइसेंट्रोपिक प्रोसेस होते हैं। ठीक है, यहाँ पे हमारा बनाया गया है पीवी प्लॉट है हमारा वन से टू क्या है, देखिए यहाँ पे लिखा है वन से टू, यहाँ पे हमारा देखिए पीवी डायग्राम है और यहाँ पे क्या है वन से टू, टू से थ्री, यानी हमारा ये वन से टू है, फिर टू से थ्री है, फिर थ्री से फोर है यहाँ पे, फिर फोर से वन। इस प्रकार हमारा क्या है, साइकिल है। और इसी प्रकार देखिए हमारा टी ए डायग्राम है, वन से टू है, टू से थ्री है, थ्री से फोर है और फोर से वन है। इस प्रकार हमारा ये क्या करता है, Reverse Carnot cycle क्या होती है, यूज होती है। अब देखिए आगे बढ़ते हैं। देखिए यहाँ इसमें कौन कौन से प्रोसेस होते हैं देख लेते हैं। सबसे पहले कि फोर चार प्रोसेस इसमें होते हैं। पहला प्रोसेस इसमें होता है, पहला प्रोसेस होता है वन से टू आइसेंट्रोपिक कंप्रेशन होता है। इसमें क्या होता है, नो हीट एब्जॉर्ब और रिजेक्टेड बाय द एयर, यानी कि एयर के द्वारा कोई भी हीट का आदान प्रदान नहीं होता है। टू से थ्री फिर इसमें क्या होता है, टू से थ्री इसमें देता है आइसोथर्मल कंप्रेशन होता है। इसमें क्या होता है, heat rejected by the air, यानी कि हीट क्या होती है, आइसोथर्मल में क्या होता है, हीट का रिजेक्शन होता है। और कितनी मात्रा में हीट रिजेक्ट होती है तो हम जानते हैं T three S two minus S three. अब देखिए कैसे होगा S two minus S three, तो देखिए यहाँ पे हीट हमारा कितना हो जाएगा। टी ए डायग्राम हम लोग देखते हैं तो हम लोग जानते हैं कि क्यू बराबर क्या होता है, टी इंटू डी एस। तो ये हम मात्रा निकाल लेंगे, ठीक है। अब देखिए चूंकि यहाँ पे क्या है, टी थ्री क्या है, टी थ्री और टी टू क्या है, बराबर हैं, क्योंकि ये क्या है हमारा आइसोथर्मल प्रोसेस है, आइसोथर्मल प्रोसेस है, ठीक है। तो आइसोथर्मल प्रोसेस है तो टेम्परेचर क्या होगा, टी थ्री और टी टू क्या होगा, बराबर होगा। तो हमारे पास जो हमारा ऊष्मा की मात्रा कितनी हो जाएगी, यानी कि ऊष्मा की मात्रा हमारा ये बताएगा, यानी कि यहाँ से यहाँ तक का, और ये हमारा क्या हो जाएगा, ये एंट्रोपी हो जाएगी, एंट्रोपी में डिफरेंस, और ये हमारा क्या हो जाएगा, टेम्परेचर की लाइन। तो इन दोनों का प्रोडक्ट हमारा क्या हो जाएगा, क्यू की मात्रा हो जाएगी हीट की। अब देखिए इसके बाद हमारा क्यू टू से थ्री कितना हो गया, T three S two minus S three. इसके बाद नो, इसके बाद हमारा तीसरा प्रोसेस कौन सा होता है, तो तीसरा प्रोसेस होता है हमारा आइसेंट्रोपिक एक्सपेंशन होता है, तीन से चार, नो हीट एब्जॉर्ब और रिजेक्टेड बाय द या चूँकि क्या है ये आइसेंट्रोपिक प्रोसेस है तो इसमें क्या है, हीट का आदान प्रदान या एडियाबैटिक जो प्रोसेस होता है उसमें क्या होता है, हीट का आदान प्रदान क्या होता है, नहीं होता है, no heat absorb no heat rejected by the air.
तो इसमें हम लोग क्या करते हैं, आगे देखते हैं। इसके बाद हम, हमारा अगला प्रोसेस कौन सा होता है? तो अगला प्रोसेस होता है आइसोथर्मल एक्सपेंशन फोर से वन होता है, heat absorb by the air. अब क्या होती है, अब हीट क्या होगी, सिस्टम के द्वारा क्या होगी, एब्जॉर्ब की जाएगी, यानी कि एयर के द्वारा क्या होगी, अब एब्जॉर्ब की जाएगी। कितनी मात्रा में होगी, तो क्यू फोर से वन हमारा कितना हो जाए एब्जॉर्ब होगा, T four S one minus S four. ठीक है, देखिए यहाँ पे हमारा ये टी एस डायग्राम में क्या था हमारा, ये देखिए हमारा है क्यू फोर से वन कितना है, T four S one minus S one minus S four. ठीक है, अब देखिए यहाँ पे, यहाँ देख लीजिए, ये हो गया हमारा T four S T four हमारा यहाँ पे हो गया। यहाँ पे टेम्परेचर कांस्टेंट है, ये टेम्परेचर कांस्टेंट यानी कि यहाँ पे हमारा टी वन इक्वल टू क्या है, टी फोर है, यानी टी वन यानी टी वन या टी फोर लिखेंगे, टी फोर और हमारे क्या हो जाएगा, यहाँ पे इंट्रॉपी हो जाएगी और यहाँ पे इंट्रॉपी, दोनों का डिफरेंस, यानी कि हमारा क्यू फोर से वन कितना हो जाएगा, T four S S one minus S four. तो ये हमारा क्या हो जाएगा, heat absorb by the air हो जाएगा फोर से वन के दौरान। और हमारा हीट कितना रिजेक्ट हो रहा था, तो हमारा हीट रिजेक्ट हो रहा था यानी कि टी टी थ्री टी थ्री और क्या हो जाएगा, S S two minus S three. ये हमारा क्या था, हीट रिजेक्ट हो रहा था। ठीक है, अब आगे हम लोग देखते हैं। अब देखिए यहाँ पे हमारा कोफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस इसका निकालेंगे Refrigerator का, Reverse Carnot cycle पर आधारित जो है। तो देखिए इसका फार्मूला हम लोग जानते ही हैं क्या होता है, हीट एब्जॉर्ब और उसके बाद क्या होता है, वर्क डन होता है। तो हम लोग निकाल लेंगे वर्क डन। तो हम वर्क डन कैसे निकालेंगे, देखिए यहाँ पे वर्क डन हमारा क्या आता है, यानी कि हीट वर्क डन क्या होता है, वर्क डन होता है हीट एब्जॉर्ब और ही और हीट माइनस हीट रिजेक्टेड, यानी हीट एब्जॉर्ब और माइनस हीट रिजेक्टेड का जो हमारा जो बचता है वही हमारा क्या होता है, कार्य होता है। ठीक है, तो ये हम निकाल लेते हैं, ये हमारा हो जाएगा। हम लोग को भी निकाले थे हीट रिजेक्टेड हमारा क्या था, हीट एब्जॉर्ब कितना था, T three S two minus S three था, और हीट रिजेक्टेड कितना था, S four T four S two minus S three होता। तो अब इन दोनों का अंतर हम लोग निकाल देते कि हमारा आ जाएगा वर्क डन आ जाएगा, यानी कि वर्क डन हमारा आ जाएगा, यहाँ पे देख लो आ जाएगा मेरा वर्क डन आ जाएगा T two S two minus S three minus T four S two minus S three, यानी कि हम लोग जानते हैं T T four is equal to T one है और T three is equal to क्या है, टी टू है। तो हमारा फार्मूला आ जाएगा, फार्मूला हो जाएगा हमारा T two minus T one S two minus S three, हमारा क्या आ जाएगा, वर्क डन आ जाएगा। अब इसकी वैल्यू हम लोग कहाँ पर रख देते हैं, यहाँ पर रख देते हैं, तो हमारा फार्मूला हो जाएगा फिर यहाँ पे हीट एब्जॉर्ब कितना हमारा हो जाएगा T one S two minus S three, और हीट वर्क डन हमारा कितना जाएगा T two minus T one S two minus S three हो जाएगा। तो हमारा यहाँ से हमारा क्या होगा, S two minus S three क्या हो जाएगा, कॉमन हो जाएगा, यहाँ से कैंसिल हम लोग कर सकते हैं, और हमारे पास क्या बच जाएगा T one upon T two minus T two T T one. अब हमारे एक कोएफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस आया है इसका। अब देखिए, अब हम इसके कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो हम लोग को याद रखना चाहिए हमेशा, कि Refrigerator से जो क्वेश्चन आता है अक्सर इससे पूछा जाता है कि, कि Reverse Carnot cycle की एफिशिएंसी कैसे इंक्रीज की जा सकती है। तो देखिए, इसकी सीओपी को इंक्रीज करने के लिए हमारे पास जो फैक्टर होते हैं, इसमें दो फैक्टर इंपॉर्टेंट हो जाते होते हैं कि डिक्रीजिंग द हायर टेम्परेचर, यानी कि हायर टेम्परेचर क्या करना, कम करना, और जैसे कि एग्जांपल आप, यानी कि जो हॉट बॉडी है उसका टेम्परेचर क्या करना, कम करना। और दूसरा पॉइंट हमारा होता है कि इसका जो कोएफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस क्या करते हैं, इंक्रीजिंग द लोअर टेम्परेचर, यानी कि लोअर टेम्परेचर को बढ़ा करके, यानी कि हायर टेम्परेचर को घटा करके सीओपी बढ़ाई जा सकती है, या लोअर टेम्परेचर को बढ़ा करके क्या करी जा सकती है, heat coefficient of performance increase किया जा सकता है। अब इसके बाद कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है तो उसको हम लोग याद रखते हैं, इंपॉर्टेंट जो पूछा जाता है एग्जाम में। The COP of a domestic refrigerator is less than the COP of a domestic air condition. ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, मे बी भविष्य में क्वेश्चन पूछा ही जाता है कि domestic Refrigerator का जो सीओपी होता है वो क्या होता है कि domestic air condition से क्या होता है, कंडीशनर से कम होता है। यानी कि Refrigerator का सीओपी जो होता है एयर कंडीशनर के सीओपी से क्या होता है, कम होता है। यानी कि आप लोग सीओपी जानते हैं क्या होता है। सीओपी क्या होता है, सीओपी होता है रेशियो होता है, यानी refrigeration effect upon work done होता है। तो यानी कि जित जितने यानी कि कितने पावर में हमारा यानी कि कम पावर में हमारा क्या होगा, रेफ्रिज एयर कंडीशन क्या होता है, अधिक उसका सीओपी रहता है। यानी कि अगर सपोज कर एग्जांपल मान लीजिए कि अगर मान लीजिए किसी Refrigerator को तो मान लीजिए हमें टे फाइव किलो वाट वाट पावर दी जाती है और किसी एयर कंडीशन को भी फाइव किलो वाट पावर दी जाती है। तो अभी हमारा कौन सा था कि domestic, ये मान लीजिए हमारा क्या है, domestic Refrigerator है, domestic है, और हमारा क्या है, एसी भी क्या है, domestic है। तो इसमें हमारा क्या होगा कि इसी सेम पावर में हमारा क्या होगा कि domestic air condition का हमारा जो सीओपी होगा वो क्या होगा, अधिक होगा किसके कंपैरिजन में, एयर यानी कि domestic Refrigerator के कंपैरिजन में।